हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं technical sokil. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे एक night lamp और ये night lamp बनने वाला है बहुत ही शानदार। और अगर आप लोग भी ऐसा night lamp बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि यार ये night lamp बहुत ही ज़्यादा सुंदर और टिकाऊ बनने वाला है। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो।
तो फ्रेंड्स, इस night lamp को बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम यहाँ पर दो ग्लू स्टिक, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मैंने 11 mm की ली है। और यहाँ पर लेंगे हम 5 mm की LED। यहाँ पर मैं रेड कलर की LED ले रहा हूँ, आप चाहे तो अलग भी ले सकते हैं दूसरा कलर। और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह की आपको एक डिब्बी ले लेनी है प्लास्टिक की। यहाँ पर मैंने ये किसी क्रीम की डिब्बी ली है। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ग्लू स्टिक है इनको हम इस तरह से मोड़ लेंगे। तो इसके लिए इनको हमें यहाँ पर गर्म करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं लाइटर के द्वारा इनको गर्म करके इस तरह से मोड़ रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो बिल्कुल आसानी से ये ग्लू स्टिक बिल्कुल बीच में से इस तरह से मुड़ जाएगी। ठीक है, इसी तरह से आपको दूसरी ग्लू स्टिक को भी कर लेना है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो डिब्बी है इस वाले पार्ट के अंदर यहाँ पर हमें 4 छेद करने हैं और ये छेद करने हैं हमें ग्लू स्टिक के लिए, यानी ये छेद होंगे 11 mm के। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर हम छेद कर लेते हैं, वो भी सोल्डरिंग आयरन के द्वारा बिल्कुल आसानी से ये छेद हो जाते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग काफ़ी कमेंट किए हो कि यार ये मैं कौन सा सोल्डरिंग आयरन यूज में लेता हूँ। वैसे मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं 25 वाट का भी यूज़ में लेता हूँ, 30 वाट का भी यूज में लेता हूँ और 60 वाट का भी। तो ये 30 वाट वाला है, लिंक मैं इनका वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप परचेज करना चाहे तो देख लीजिएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इस तरह से छेद कर दिए हैं सोल्डरिंग आयरन के द्वारा। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो दोनों ग्लू स्टिकों को हमने मोड़ के इस तरह से कर लिया था, तो इनको हम यहाँ पर इस तरह से लगाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल करूँगा, और वैसे यार मैं आप लोगों को बता दूं कि पिछले वीडियो के अंदर तो मैं भूल ही गया था, आप लोगों ने कमेंट भी किया था कि सर आप सवाल करना भूल गए हैं, तो सॉरी यार, बाद में मैंने लिख भी दिया था लास्ट में सवाल को, चाहे तो आप वापस से देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में मैं नहीं बोलूँगा फ्रेंड्स, मैं आपसे सवाल करने वाला हूं, तो आप वीडियो को लगातार देखते रहिएगा ध्यान से। तो कमेंट बॉक्स में जिसका सही जवाब आएगा सबसे पहले उसके कमेंट को मैं पिन करूंगा इस वीडियो के पब्लिश के 3 दिन बाद। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने दोनों ग्लू स्टिक्स को लगा दिया है और अब यहां पर हम छेद कर रहे हैं सोल्डरिंग आयरन के द्वारा। छेद हमें उतना ही करना है जितना ये जो 5 mm की LED है वो इसके अंदर बिल्कुल आसानी से आ जाए। तो कुल मिला के जो ये LED है उनको इसके अंदर अच्छे से डुबो देना है लास्ट तक। तो चारों LED हम इस तरह से लगा देंगे। तो यार फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है लेकिन इंटरेस्टिंग, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
अब फ्रेंड्स यहाँ पर चारों एलईडीओ के पॉजिटिव पॉजिटिव हमें एक जगह करने हैं और नेगेटिव नेगेटिव एक जगह करने हैं, यानी पॉजिटिव लेग एक जगह और नेगेटिव लेग एक जगह, इस तरह से हम कर देंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो नेगेटिव और पॉजिटिव लेग्स को हमें एक जगह करने के लिए यहाँ पर सोल्डरिंग करनी है, तो हम यहाँ पर सोल्डरिंग कर देंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो ग्लू स्टिक है और एलईडीज वगैरह है, और इस वीडियो में हम और भी चीज़ें काम में लेने वाले हैं, ये सारी आपको इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट शॉप पे मिल जाएगी। और वैसे अगर आपके वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट शॉप नहीं है या काफ़ी दूर है तो मैंने लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप जाके वहाँ पर विजिट कर सकते हैं। क्योंकि इस टाइप से भी आपके काफ़ी कमेंट आते रहते हैं कि सर यहाँ पर हमारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट शॉप है ही नहीं या काफ़ी दूर है, तो इसलिए यहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके लिए लिंक देना स्टार्ट कर दिया हूँ, काफ़ी दिनों से दे ही रहा हूँ वैसे तो हर वीडियो के अंदर, तो आप वहाँ पर विजिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने दो दो एलईडी एक जगह कर दी थी, तो चारों एलईडी की वायरिंग करते हुए हम यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव दो वायर निकाल लिए हैं और ये सारी एलईडी यहाँ पर पैरेलल में कनेक्ट है फ्रेंड्स। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ पर हम लेंगे एक 100 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट का कैपेसिटर, एक लेंगे रेजिस्टेंस जो 33 किलो ओम की है, एक लेंगे हम यहाँ पर 1N4007 diode. ठीक है फ्रेंड्स, अब सबसे पहले तो जो कैपेसिटर का नेगेटिव है उसको रेजिस्टेंस पे हम इस तरह से कनेक्ट करेंगे। फ्रेंड्स ये सब कुछ हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम जो night lamp बना रहे हैं उसको 220 वोल्ट एसी के साथ में कनेक्ट करेंगे। ठीक है, यानी 220 वोल्ट एसी के द्वारा चलाएंगे। अब यहाँ पर ये जो डायोड है उसके कैथोड को हमने कैपेसिटर के पॉजिटिव पे कनेक्ट कर दिया है इस तरह से। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये इतना सा सर्किट 220 वोल्ट एसी को कन्वर्ट कर देगा 3 वोल्ट के अंदर, यानी 3 वोल्ट के द्वारा ये सारी एलईडियाँ ग्लो हो जाएगी 220 वोल्ट एसी के द्वारा। क्या बोल रहा हूँ यार मैं, कहने का मतलब ये है कि ये जो सर्किट है ना, ये 220 वोल्ट एसी को कन्वर्ट कर देगा 3 वोल्ट के अंदर। ठीक है, और ये जो सारी एलईडियाँ इस सर्किट से निकलने वाले आउटपुट वोल्टेज के द्वारा ग्लो होगी। अब हमने दो वायर और कनेक्ट कर दिए हैं, थोड़ी स्पीड बढ़ा लेता हूँ मेरी। अब हमने दो वायर और कनेक्ट कर दिए हैं फ्रेंड्स, और एक कनेक्ट किया है रेजिस्टेंस के दूसरे छोर पे और एक कनेक्ट किया है हमने डायोड के एनोड पे। ठीक है, तो यहाँ पर अब हमने इस सर्किट को इस तरह से एक कॉर्नर के अंदर फिक्स कर दिया है, साथ ही इनको ग्लू स्टिक के द्वारा अच्छे से सेट कर दिया है। अब लेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर हम एक पुराना सा 2 पिन प्लग, और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके आगे वाली ये जो दोनों पिनें हैं इनको हम इस तरह से निकाल लेंगे और जो डिब्बी का दूसरा वाला ढक्कन है उसके अंदर इनको सेट करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दोनों पिने सेट भी कर दिए अच्छे से और यहाँ पर दोनों पिनों के ऊपर हमने वायरिंग भी कर दी है दोनों वायरों की। अब यहाँ पर हम इस तरह से एक कागज़ का टुकड़ा कट कर लेंगे ताकि यहाँ पर शॉर्ट सर्किट का खतरा बिल्कुल भी ना रहे। और अब यहाँ पर ये जो डिब्बी है इसको हम इस तरह से पैक कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बन गई है हमारी एक बहुत ही शानदार, सुंदर और टिकाऊ night lamp. तो चलिए यहाँ पर मैं आपको इसको चेक करवाता हूँ। तो यहाँ पर हमने इसको 220 वोल्ट एसी के अंदर डाल दिया है और इसको चालू कर दिया है बटन के द्वारा। अब देखिए फ्रेंड्स, कितनी सुंदर लग रही है हमारी ये night lamp. और यार ऐसा भी लग रहा है मानो कोई रेड कलर की CFL glow हो रही हो। और यार रूम के अंदर तो इतनी सुंदर लगेगी, हो सकता है आपको कैमरे के अंदर कुछ अलग दिखाई दे। और ये देखिए बिल्कुल मंद मंद यहाँ पर जो इसका उजाला है, इसकी जो रोशनी है रेड कलर की, बहुत ही शानदार लग रही है यार। मुझे तो बहुत मज़ा आ गया यार। आप खुद सोचो यार, रेड कलर की मंद मंद रोशनी रात को कितनी अच्छी लगती है। अब फ्रेंड्स आज का सवाल, इस वीडियो के अंदर हमने एक 33 किलो ओम की रेजिस्टेंस ली है। अगर उस रेजिस्टेंस का लास्ट कलर जो कि ऑरेंज है, अगर वो ग्रीन होता तो रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होती?
तो मैं उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको ये night lamp बहुत पसंद आया होगा। तो प्लीज़ यार ये वीडियो कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर, हो सकता है ये वीडियो उनके लिए भी हेल्पफुल हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।